नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है Mintop forte lotion. Mintop forte lotion जिसके अंदर पाया जाता है मिनोक्सिडिल। मिनोक्सिडिल कई स्ट्रेंथ में बाजार में उपलब्ध है। Minoxidil lotion 2%, 5%, 7%, 10% और 12% में मिलता है, लेकिन ज़्यादातर 2% और 5% का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो आज इसके बारे में मैं संक्षेप में पूरी जानकारी देने वाला हूँ, बहुत ही आसान शब्दों में, कि ये किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, यूज़ करने का तरीका क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए इसलिए, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों जो मिंटॉप फोर्ट लोशन है ये डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है और इसका इस्तेमाल एलोपेसिया नामक बीमारी को सही करने के लिए किया जाता है। एलोपेसिया नामक बीमारी में आपके मूछ या दाढ़ी के या फिर आपके सिर के बाल गायब होने लगते हैं। आप सोकर उठे हैं और उठ के देख रहे हैं कि आपके सिर के किसी पर्टिकुलर स्थान के कुछ बाल गायब हो गए हैं, कुछ बाल झड़ गए हैं। तो ये एलोपेसिया की बीमारी की वजह से हो सकता है। इसके कई और कारण भी हो सकता है, लेकिन आम जो कारण होता है वो एलोपेसिया ही होता है। ये दाढ़ी मूछों पे भी हो सकता है या अन्य स्थान पर जहां बाल है वहां पर हो सकता है, लेकिन आमतौर पर ये सिर पे या फिर दाढ़ी मूछों में ही होता है। इस बीमारी को सही करने के लिए कई प्रकार के मेडिसिन्स या कई प्रकार के इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन प्रश्न आता है कि इसका लगाने के लिए कोई मेडिसिन नहीं है और क्या ये प्रभावशाली है। तो देखिए, इसके लिए जो भी खाने की दवाई उपलब्ध है उसके साथ-साथ अगर इंजेक्शन लगाया जाता है आ, तो बहुत जल्दी फ़ायदा करता है। जैसे कि मान लीजिए केनाकॉर्ट इंजेक्शन होता है, केनाकॉर्ट इंजेक्शन को प्रभावित स्थान पर लगाने से जो एलोपेसिया नामक बीमारी है वो सही हो जाता है। साथ साथ लगाने की दवाई की बात करें तो सदियों से इसके लिए प्याज आदि का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन आप चाहे तो मिंटॉप लोशन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मिंटॉप लोशन में मिनोक्सिडिल पाया जाता है। मिनोक्सिडिल का इस्तेमाल करने से प्रभावित स्थान पर बाल आ जाते हैं। इसको कितने दिन तक लगाना होता है? इसको लंबे समय तक लगाना पड़ सकता है। इसको कुछ समय तक लगाने के बाद में जब बाल आ जाए तो आप चाहे तो उसको छोड़ सकते हो, लेकिन कुछ समय के बाद में आपके जो बाल है वो दोबारा से गायब हो सकते हैं, इसलिए इसको आप अन्य क्रीम या लोशन की तरह बीच-बीच में लगाते रहें। अगर आपको एलोपेसिया नामक बीमारी नहीं है और आप खानदानी गंजे हैं या फिर आपके बाल असमय झड़ गए हैं किसी भी कारण से, तो आप इस लोशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस लोशन का थोड़ा सा मात्रा लीजिए और आप अपने सर के जो स्कैल्प है उस पे आ, लगा लीजिए। आप उतना ही लोशन लीजिए जितना कि अच्छे से अप्लाई हो जाए, बहुत ज़्यादा मात्रा में लगाने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, जो मिनोक्सिडिल नामक मेडिसिन है ये टॉपिकल यूज के लिए होता है और ये जेल, क्रीम, लोशन और फोम के रूप में उपलब्ध है। आप इसका किसी भी फॉर्म में यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इस लोशन का इस्तेमाल करने से जिस स्थान के बाल झड़ गए हैं वहाँ पर नए बाल उगाते हैं। साथ-साथ उस स्थान की जो नसें हैं उसमें ब्लड का सर्कुलेशन को बढ़ाता है, उसके जड़ को मजबूत करता है। इसलिए आ, इसको आ, बाल आने के बाद में लगातार लगाते रहिए। इसको लगाते समय कुछ सावधानी भी बरतना चाहिए। आपको ये ध्यान देने की ज़रूरत है या इसका पहचान करना ज़रूरी है कि आपके जो बाल झड़े हैं वो एलोपेसिया नामक बीमारी की वजह से ही है या फिर और किसी कारण से, जैसे कि फंगल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकता है, सोराइसिस की वजह से हो सकता है। तो अगर सोराइसिस, एक्जिमा या फिर आ, फंगल इन्फेक्शन की वजह से वहाँ के बाल गायब हो गए हैं तो उस स्थान पर आप इस क्रीम को नहीं लगा सकते हैं। साथ-साथ ये सावधानी बरतना पड़ेगा कि high blood pressure, chest pain, sunburn, अन्य हार्ट से संबंधित कोई बीमारी या फिर सर्कुलेशन डिसऑर्डर के जो पेशेंट है उनको इस मेडिसिन या इस लोशन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उनको इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। अगर इसकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका इस्तेमाल करने से बालों की वृद्धि ज़्यादा हो सकता है, आ, सिर में दर्द हो सकता है, बालों का टेक्सचर चेंज हो सकता है, कलर चेंज हो सकता है, खुजली, रैशेज, जलन हो सकता है, रूखापन हो सकता है, स्किन से पपड़ी छूट सकता है। तो ये सब समस्याएं हो सकती है। और इसको लगाने का सही तरीके की बात करें तो इसको सुबह शाम दोनों टाइम आप लगा सकते हो। जिस स्थान पर ये दिक्कत हुई है उसी स्थान पर लगाएं। अगर आप सिर पर लगा रहे हो तो आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप किसी अन्य स्थान पर लगा रहे हो, चेहरे के किसी भाग में लगा रहे हो, तो समय आपको सावधानी ये बरतना चाहिए कि आपको सिर्फ उसी स्थान पर लगाना चाहिए। अन्य स्थान पर लगने से उस स्थान पर भी बाल आ सकते हैं और उस स्थान पर बाल आने पर आपको फिर एक नए प्रकार का समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों मिंटॉप फोर्ट लोशन जो कि डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज लिमिटेड का एक प्रोडक्ट है और ये एलोपेसिया नामक बीमारी में एक्सटर्नल यूज के लिए दिया जाने वाला एक प्रकार का लोशन है और इसका इस्तेमाल करने से जो प्रभावित स्थान है वहाँ पर बाल आ जाते हैं, या फिर आप अगर खानदानी गंजे हैं या किसी भी कारण से आपके बाल झड़ रहे हैं तो आप उस समय लगा सकते हैं। इस लोशन का इस्तेमाल स्त्री पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। तो इसके बारे में संक्षिप्त में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी और ज़रा सा भी हेल्पफुल लगा हमारा वीडियो, हमारी जानकारी, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।